नीरू के साथ रहता था, पत्ती पत्ती दोनों ही नौकरी करते थे, एक दिन तेजस गाउं अपनी मा की पास फोन करता है हेलो, प्रणाम मा, जी ते रहो, मा, तुम दादी बनने वाली हो, हैं, अरे वा, ठीक है बेटा, मैं कल ही आती हूँ जब मा जी शहर पहुँची, तो बेटे बहु ने बहुत अच्छे से स्वागत किया लीजिये मा जी, चाय अरे, गर्मा गरम पकोड़े ले आओ, मा के लिए निरू रसोई में गई, और दो मिनिट में ही पकोड़े ले आई जी, ये लीजिये बहु, जाद से बनाये हैं क्या, अभी तो रसोई में गई थी यमी मा जी, शीला रसोई में पकोड़े तल रही है, मैं बस ले कर आई ये भगवान, मेरा धरम ब्रश्ट कर दिया तुने, अब तो गंगा जल से शुद्धी करण करना होगा दूसरे दिन मा जी, मैंने नाश्टा बना दिया है, ओफिस जा रही हूँ पर अभी तो घर का सारा काम पड़ा है शिला आती ही होगी, जाड़ू, पोच्छा, बर्तन, कपड़े, वो सब कर लेगी हमारे जमाने में घर का सारा काम हम ही करते थे जी मा जी, आप बहुत होश्यार है, मैं घर और अफिस दोनों नहीं समाल पाती तो जरूरत क्या है घर से बाहर जाकर चाकरी करने की वैसे भी, घर का काम खुद करने से घर में बरकत आती है, समझी? पर मा जी, पर वर कुछ नहीं, इस महिने की पगार मिले, फिर आप ही सबंद, हाँ रात को नीरू तेजस से कहती है सुनिये जी, मा जी बोल रही थी कि मैं नौकरी छोड़ दू वैसे जी की तो है, अभी तुम्हें आराम की ज़रूरत है फिर भी आराम कहा, शीला को छोड़ाने के लिए बोल रही थी तो अब 24 गंटे में इतना काम तो करी सकती हो पर जौब पसंद है मुझे, घर पर मन नहीं लगेगा अगले दिन जब दोनों आफिस के लिए निकल रहे थे मेरी तो कोई कीमत ही नहीं है इस घर में माजी, आजकल महंगाई बहुत है रहन सेहन भी बदल गया है दोनों नौकरी करते हैं, तब ही चीक रहता है अच्छा, तु कहना क्या चाती है मेरा बेटा तुझे बिठा के खिला नहीं सकता तु ही इस घर का खर्च चला रही है नहीं माजी, मेरा वो मतलब नहीं था मतलब खूब समझती हूँ ये बाल धूप में सफेद नहीं किये मैंने अब तो ये रोज का काम हो गया था तेजस भी रोज की चिक-चिक से परिशान हो गया था एक दिन उस दि कहा निरू, वैसे भी तुम्हें मैटरनेटी लिव मिलने वाली है तो अभी से ही छुट्टी ले लो पर पर क्या, मेरी सैलरी अच्छी खासी है आखे निरू ने रिजाइन कर दिया जब बच्चा हुआ, तो घर में सब बहुत खुश हुए कुछ दिनों बाद तेजस फाइल देख रहा था क्या हुआ तेजस, कुछ परिशान लग रहे हो हाँ, वो हमारी जितनी सेविंग्स थी वो तो हॉस्पिटल में और छटी के फंक्शन में खत्म हो गई है निरू और अभी वैसे मंदी चल रही है तो मैं बोल रही थी कल मुणना को हैपिटाइटिस का ठीका लगवाना है निरू, क्या पोस्पोन नहीं कर सकते? नहीं जी, बिल्कुल नहीं अब तेजस को समझ में आ रहा था कि उससे गलती हुई है पैसों की कमी का असर घर के माहूल पर भी पढ़ रहा था अगले दिन बेटा, मेरा चश्मा और ये दवाईया ले आना पर्चा देती हुए माजी ने कहा जी तेजस मुन्ना के लिए दूद का डिपा और डाइपर भी ले आना और ये किराने के सामान की लिस्ट है इसे भी लाना है तेजस गुसे में लिस्ट मरोड कर फेकता है और चिलाता है पैसे क्या पेड़ पर उखते हैं? ये ले आना, वो ले आना अरे, पर ये जरूरत का सामान ही है वो गुसे में बिना कुछ कहे ओफिस चला गया अरे, अरे लांच तो ले जाएए नीरू दौड कर डिपा पकड़ाती है एक दिन खाना खाने के बाद नीरू हम? अब तो मुन्ना कुछ बड़ा हो गया तो? अब तुम वापिस जॉइन कर लो ना, जॉब पर इस रिसेशन में जॉब मिलना बहुत मुश्किल है ट्राई तो करो फिर मुन्ना माजी है ना, और एक फूल टाइम मेट भी लगा लेंगे पर माजी, उन्हें तो पसंद नहीं तभी माजी वहां आ जाती है और प्यार से निरू के सर पर हाथ फैरते हुए बूलती है अब मेरी समझ में आ गया बहु पहले के और अपके समय में अंतर है तुम काम शुरू करो मुन्ना की जिम्मेदारी मेरी मेरी प्यारी माजी ये के कर